गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to online classes of R L academy. तो बच्चों अपन पढ़ रहे थे Invitation Writing. Invitation Writing में जो आपके सिलेबस में है और साथ में सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो है रिप्लाइज। तो रिप्लाइज अपन चार वीडियोज़ के अंदर कर चुके हैं, उसके टेस्ट भी यानी कि ले लिए गए हैं। उसके बाद अपन ने यानी कि किया था Invitation Writing, formal invitation अपन ने कर लिया है। आज जो अपन करेंगे वो है Informal Invitation. तो बच्चों ये formal invitation और informal invitation इन दोनों के बारे में बता दिए, बता देता हूँ मैं आपको। इससे क्वेश्चन बोर्ड में पूछे जाने की संभावना थोड़ी कम है, लेकिन फिर भी अपन को रिस्क नहीं लेनी है। कई बार ऐसा लगता है कि जिसकी संभावना कम रहती है वो ही यानी कि क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो अपन किसी भी तरह की रिस्क नहीं लेंगे। तो इसलिए मैं आपको क्या करवा रहा हूँ, ये इनविटेशन करवा रहा हूँ। तो formal invitation अपन कर चुके हैं, आज जो करेंगे वो है informal invitation. तो बच्चों पहले ही जब रिप्लाईज करवाई थी तब मैंने आपको बताया था कि फॉर्मल है वो एक फ़िक्स फॉर्मेट में लिखा जाता है, थर्ड पर्सन में लिखा जाता है, कार्ड की तरह लिखा जाता है और एक बॉक्स के अंदर लिखा जाता है। जबकि इनफॉर्मल है वो लेटर की तरह लिखा जाता है, फर्स्ट और सेकंड पर्सन में लिखा जाता है और लास्ट में इसको भी क्या है बॉक्स के अंदर बंद करना होता है। तो ये लेटर अपना रह गया था, formal invitation दो तीन महीने पहले मैं आपको करवा दिया था और कल भी आपको यानी कि लिंक है मैंने आपके नंबर पे यानी कि सेंड कर दिया था। तो आज देखिए informal invitation अपन कर रहे हैं, आपको कॉपी में यानी कि उतार लेना है। तो देखिए क्वेश्चन अपना ये रहेगा कि you are Mrs Kokila Modi, कि आप कौन हो, श्रीमती कोकिला मोदी हो। और your Elder sons, आपका जो बड़ा बेटा है जिसका नाम क्या है, अहम मोदी, is going, वह जा रहा है, टू बी मैरिड, शादी करने जा रहा है, ऑन कितने तारीख को, दस अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी को। कि आप कौन हो, मिसेज कोकिला मोदी हो, और आपका बड़ा बेटा जिसका नाम क्या है, अहम मोदी है, वह क्या करने जा रहा है, शादी करने जा रहा है, कितने तारीख को, दस अक्टूबर दो हज़ार बीस को। एट कहाँ, मोदी भवन जयपुर के अंदर होगी ये। एट सेवन पी एम, कितने बजे होगी, सात बजे होगी। ठीक है, आपको प्रीपेयर एन Informal Invitation, और आपको क्या करना है, एक Informal Invitation तैयार करना है। और to invite your friend Kinjal, किसको इनवाइट करने के लिए, आप अपने फ्रेंड किंजल को इनवाइट करने के लिए, किस पे, to your sons marriage party, आपके यानी कि सन की बेटे की जो मैरिज पार्टी है उसको वो अटेंड करने के लिए। तो कहने का मतलब क्या है, आपको केवल इनविटेशन देना है, रिप्लाईज नहीं देना है। तो देखिए सबसे पहले आप क्या करोगे, सबसे पहले आप जो लेटर लिख रहा है, राइट कर रहा है, उसका एड्रेस आएगा। जैसे आपने कोई भी एड्रेस दे दिया, जैसे मोदी भवन, शादी कहाँ कर रहा है, मोदी भवन में कर रहा है, तो आप अपना एड्रेस लिख दीजिए मोदी भवन। अब उसके बाद राइटिंग डेट, अब डेट की बात है बच्चों, आप जस्ट नीचे वाली लाइन में भी लिख सकते हो और एक लाइन छोड़कर भी लिख सकते हो, ठीक है। कितने, अब कितने तारीख को लिखा जा रहा है, राइटिंग डेट हो गई। शादी कितने तारीख को है, दस अक्टूबर को, और लेटर कितने तारीख को लिखा जा रहा है, इनवाइट एक तारीख को यानी कि किया जा रहा है, ठीक है। अब क्या करो, किसको लिखना है, आप अपने फ्रेंड किंजल को लिखिए, तो आप लिख दीजिए डियर किंजल भी लिख सकते हो या डियर फ्रेंड किंजल, ठीक है। अब देखिए बच्चों, मैं आपको एक फॉर्मेट लिखा रहा हूँ, जो हाईलाइट दिख रहा है केवल उतना चेंज करना होगा, कोई भी यानी इनविटेशन यानी कि आप लिख रहे हो और लगभग पैटर्न यही रहेगा। जैसे इट गिव्स मी प्लेजर, ये मेरे को प्लेजर दे रहा है, इससे मुझे खुशी मिल रही है। टू इनवाइट यू, आपको इनवाइट करके, किस पे इनवाइट करके, on my elder son marriage party, कि मेरा बड़ा जो बेटा है उसकी मैरिज पार्टी पे आपको इनवाइट करते हुए मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। यहाँ पर बच्चों आपको क्या करना है, सब्जेक्ट चेंज करना है। बर्थडे पार्टी है तो बर्थडे लिख दो, या और कोई से यानी कि पार्टी है तो उस पार्टी का जिक्र कर दो, आपको क्वेश्चन से देख करके लिख देना है। तो आप कोई भी इन्विटेशन लिख रहे हो, आप ये लिख दीजिए कि इट गिव्स मी प्लेजर, इससे मेरे को खुशी मिल रही है, या मैं टू इनवाइट यू, आपको इनवाइट करते हुए, किस पे, यहाँ पे आप सब्जेक्ट लिख दीजिए, किस पे, on my elder son marriage party, कि मेरा बड़ा जो बेटा है उसकी मैरिज पार्टी पे। अब बता दीजिए कितने तारीख को है, कितने बजे है, कहाँ है। तो या तो ऑन लगा करके सीधी तारीख लिख दो, या इस तरह से आप अलग से सेंटेंस बना सकते हो। इट विल बी हेल्ड, ये जो मैरिज पार्टी है वो रखी गई है ऑन कितने तारीख को, दस अक्टूबर दो हज़ार बीस को। एट कहाँ, मोदी भवन में, मोदी भवन जयपुर में। एट टाइम कितना है, seven P M to onwards, कि सात बजे से आगे तक चलेगी। प्लीज डू कम, कृपया आइए, विद योर फैमिली, अपने परिवार के साथ। अब क्या लिखोगे, your presence will be graceful, यानी कि आपकी प्रेजेंस है वो हमारे लिए ग्रेसफुल रहेगी, या आप यानी कि लिख दोगे थैंक यू और योर सिंसियरली। यहाँ पर जो इनवाइट करने वाला है या करने वाली है वो अपना नाम लिख देगी, कोकिला मोदी, ठीक है बच्चों। और ये जैसे ही हो जाए आप इसको बॉक्स में लिख दोगे, केवल आपको ये सब्जेक्ट चेंज करना है। एक एग्जाम्पल और है, जैसे इसमें मैंने फॉर्मेट में सारा बता दिया, जैसे कोई भी यानी कि आ जाए, सबसे पहले सेंडर्स नेम लिखिए मोदी भवन, उसके बाद राइटिंग डेट लिखिए जितने तारीख को लेटर लिखा जा रहा है, उसके बाद आप सैल्यूटेशन डियर लगा करके अपना फ्रेंड या फ्रेंड का नाम लिख दीजिए, ठीक है।
अब क्या लिखोगे, दूसरा तरीका ये भी है वी आर प्लीज्ड, वो अगर फॉर्मेट नहीं करना चाह रहे हो तो आप इस फॉर्मेट से भी कर सकते हो। हमें खुशी हो रही है टू इनवाइट यू, आपको इनवाइट करते हुए, ठीक है। अब किस पे, अब सब्जेक्ट लिख लीजिए, to the twenty first birthday party of our son Kamal, यानी कि to the twenty first birthday party की इक्कीसवीं birthday party of our son Kamal, कि हमारा बेटा कमल है उसके यानी कि इक्कीसवीं बर्थडे पार्टी है। ऑन इतने तारीख को है, एट कहाँ है, मोदी भवन जयपुर में है। At seven P M to onwards, कि सात बजे से आगे तक रहेगी। तो आगे क्या लिख दोगे, please do come with your family, please आइए आप अपने परिवार के साथ। तो इस तरह से आप लिख सकते हो, और भी लाइन लिख सकते हो। ये जो आप informal invitation लिखते हो, please convey my best regards, यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो कि यानी कि please convey my best regards, मेरा बेस्ट रिगार्ड्स यानी कि देना, मेरा बेस्ट सम्मान देना, किसको, टू योर रिस्पेक्टेड यानी कि फैमिली मेम्बर्स, आपके जो रिस्पेक्टेड यानी फैमिली मेम्बर्स है उसको। जो टेंथ में आपने जो लेटर किया था इनफॉर्मल यानी कि जो लेटर सेम उसी तरह से, या आप ये लाइन लिख दीजिए जो फिक्स अपनी लाइन है, योर प्रेजेंस है वो क्या रहेगी, विल बी ग्रेसफुल। अब उसके बाद क्या लिख दीजिए, थैंक यू लिख दीजिए, और योर सिंसियरली यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज आप कर दीजिए। क्या लिखने वाला कौन है, कोकिला मोदी है। तो इस तरह से बच्चों देखो आपको फॉर्मेट में अच्छी तरह से ये बता दिया है। आपको सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखोगे, इनविटेशन यानी कि राइटिंग लिखोगे, informal invitation writing by chance आ जाए तो यहाँ पर अब क्या करोगे, सेंडर्स नेम हो गया, राइटिंग डेट हो गई, सैल्यूटेशन लगा दिया, और ये जो हाईलाइट कर रखा है केवल यही आपको चेंज करना है। इधर देखिए यहाँ सब्जेक्ट है, चाहे ऊपर वाला फॉर्मेट कर सकते हो, और ये जैसे ही हो जाए। अब क्वेश्चन पेपर के अंदर अगर कोई डेट दी हो, डे दिया हो या पैलेस दिया हो तो आप उस अकॉर्डिंग यानी कि कर दीजिए, आपको ज़्यादा यानी कि गहरा लिखने की जरूरत नहीं है। और या इस तरह का पैटर्न नहीं लिखना चाह रहे हो तो आपको टेंथ में क्या करवाया गया है informal invitation, आप उस तरह से भी यानी कि कर सकते हो। लेकिन ध्यान रहे कि ज़्यादा बड़ा ना हो जाए, अपन को बस इतना ही बात बताना है कि हमें खुशी हो रही है कि आपने इनवाइट यानी कि आपको इनवाइट करते हुए और इतने तारीख को है, इतने बजे है, कृपया आप यानी कि परिवार सहित आइए। परिवार सहित आना है या अकेले आइए, जो भी आना है आप उस तरह से यानी कि लिख सकते हो। तो बच्चों इस तरह से अपना इनविटेशन जो था informal invitation वो आज पूरा हो चुका है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर्स करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.